इस वीडियो में आज हम Windows के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स पढ़ेंगे, यानी Windows, माइक्रोसॉफ्ट Windows जो कि हम अपनी डेली लाइफ में अपने कंप्यूटर्स में इस्तेमाल करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट Windows जो कि माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से लॉन्च किया गया एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि कंप्लीट ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसके अंदर तमाम फीचर्स मौजूद हैं। वो तमाम फीचर्स जो कि कंप्यूटर के जनरल ऑपरेशंस करने के लिए ज़रूरी होते हैं, ये तमाम ऑपरेशंस के अंदर मौजूद, तमाम फीचर्स इसके अंदर मौजूद हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसा कि हम जानते हैं कि ये क्या है, ये दरअसल एक सॉफ्टवेयर है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो क्या करता है कि कंप्यूटर के जो हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं उन्हें मैनेज करता है और ताकि उन्हें सही तरह से यूटिलाइज़ किया जा सके। जैसे कि हमारे पास डिफरेंट हार्डवेयर रिसोर्सेज होते हैं, जैसे कि central processing unit, CPU, random access memory. तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम की इंट्रोडक्शन की वीडियो में हम इसे डिटेल में जान चुके हैं। इसके अंदर हम ये देखेंगे कि जो Windows हम इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं। Windows जैसे ही आप अपना कंप्यूटर ऑन करते हैं तो आपके सामने Windows की स्क्रीन आ जाती है और उस Windows की जो स्क्रीन है उसके अंदर ये कुछ जनरल फीचर्स हैं जो कि हर Windows में मौजूद होते हैं। तो ये कुछ जनरल फीचर्स हैं जो किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा होते हैं। हर ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो आप <clears throat> Windows ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो फैसिलिटी प्रोवाइड करता है मल्टीटास्किंग की, मल्टी प्रोसेसिंग की। इसके साथ साथ ये एक मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसके अंदर प्लग एंड प्ले का ऑप्शन होता है और इसके अंदर डिफरेंट डिवाइसेस कनेक्ट हो सकती हैं इस ऑपरेटिंग सिस्टम के ज़रिए। तो जैसे कि हमने बात की, ये एक सॉफ्टवेयर है जो कि आपको ये तमाम फीचर्स दे रहा है। तो Windows ऑपरेटिंग सिस्टम जो है इसके अंदर जो लेटेस्ट हमारे पास Windows मौजूद है वो है Windows 10। इससे पहले Windows के और बहुत सारे वर्जन आ चुके हैं जैसे कि Windows 7, Windows XP, लेकिन यहाँ पे जिन फीचर्स की बात हो रही है ये फीचर्स तकरीबन तमाम Windows के जो वर्जन्स हैं उनके अंदर मौजूद होते हैं। अब जो स्टार्ट के जो Windows के वर्जन्स थे उसके अंदर या कुछ थोड़े से वो कमज़ोर थे, उनके अंदर ये तमाम फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं थी। लेकिन जो लास्ट थ्री हमारे पास Windows के वर्जन्स आए हैं जैसे कि Windows 10, Windows 7 और Windows XP, उसके अंदर बहुत ज़्यादा हमारे पास फीचर्स मौजूद हैं। अब अगर हम लेटेस्ट वर्जन की बात करें Windows 10 की, तो उसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह से है। अगर आपने अपने सिस्टम में Windows 10 इंस्टॉल की हुई है तो उसके अंदर ये तमाम चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि यहाँ पे आपका स्टार्ट मेन्यू होता है, ये आपका सर्च बार है, ये आपका टास्क भी है कि कौन कौन से टास्क आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कर रहा है, ये आपका मुकम्मल टास्क बार है जहाँ पे तमाम एप्लीकेशंस मौजूद हैं, यहाँ पे आपके नोटिफिकेशंस आते हैं और ये पूरा Windows 10 का डेस्कटॉप एरिया है। यहाँ पे आप आइकन सेट करना चाहें रख सकते हैं। तो ये जो ये तमाम क्या है, ये तमाम इन्वायरमेंट क्या है, ये जो तमाम इन्वायरमेंट हमें मिल रहा है कंप्यूटर को इस्तेमाल करने का, ये दरअसल हमें ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड कर रहा है। तो अब हम इसके फीचर्स की बात करते हैं जिन फीचर्स की का हमने अभी जिक्र किया था। स्टार्ट करते हैं मल्टीटास्किंग से और समझते हैं कि मल्टीटास्किंग किसे कहते हैं।
मल्टीटास्किंग दरअसल एक ऐसा फीचर है Windows का जिसके अंदर मल्टीपल प्रोग्राम्स एक ही वक्त में लोड हो जाते हैं, एक ही वक्त में लोड होते हैं कंप्यूटर की मेमोरी में। और फिर कंप्यूटर क्या करता है, दो या दो से ज़्यादा प्रोसेसेस को एक वक्त में जो है इन्हें प्रोसेस कर रहा होता है। यानी हमारा जो सीपीयू है उसके अंदर ये ये कैपेबिलिटी मौजूद है कि वो एक से ज़्यादा प्रोसेसेस को एक ही वक्त में प्रोसेस कर रहा होता है। लेकिन सीपीयू को ये बात समझाना और सीपीयू के तमाम स्केड्यूलिंग करना, उसका तमाम जो है उसको, उसके तमाम रिसोर्सेज को मैनेज करना, उसके लिए एक सॉफ्टवेयर है जो कि हमारा Windows ऑपरेटिंग सिस्टम है। मिसाल के तौर पे अगर आपने कंप्यूटर में प्रिंटर से कोई डॉक्यूमेंट प्रिंट करवा रहे हैं <clears throat> और इसी दौरान जब आपका डॉक्यूमेंट प्रिंट हो रहा है उसके साथ साथ आप एक दूसरा डॉक्यूमेंट एडिट भी कर रहे हैं, यानी एक ही वक्त में दो काम हो रहे हैं। और इसी तरह आपका डॉक्यूमेंट प्रिंट भी हो रहा है और आप साथ साथ एक डॉक्यूमेंट एडिट भी कर रहे हैं और उसके साथ बैकग्राउंड में एक सॉन्ग भी प्ले हो रहा है। तो तमाम ये टास्क जो हैं ये एक साथ हो रहे हैं, तो इसे ये कहलाती है मल्टीटास्किंग। अब अगर हम इसे इंटरफेस के तौर पे समझने की कोशिश करें, इंटरफेस यानी कि जो Windows आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके सामने जो आपकी एक मुकम्मल एक व्यू आ रहा होता है, ये दरअसल इंटरफेस कहलाता है। तो यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे एक इंटरफेस दिखाया गया है Windows 10 का, और इसके अंदर देखें कि मल्टीपल प्रोग्राम्स जो हैं वो यहाँ पे रन हो रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे एक जगह पे एक एप्लीकेशन रन हो रही है, ब्राउज़र, हमारा जो गूगल क्रोम का ब्राउज़र है वो चल रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पे Windows एक्सप्लोरर जो है ये यहाँ दरअसल यहाँ पे ये काम कर रहा है। और इसी तरह अब ये दो अलग-अलग प्रोग्राम है, Windows एक्सप्लोरर और ब्राउज़र। अब दोनों जो है एक साथ चल रहे हैं, एक साथ वर्कआउट कर रहे हैं, तो ये दरअसल क्या है, मल्टीटास्किंग है। तो ये तमाम एक्सपीरियंसेस आप कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के ऊपर, वहाँ पे आप मल्टीपल प्रोग्राम्स एक ही वक्त में चला सकते हैं। तो ये बड़ा ही एक अहम फीचर है <clears throat> मल्टीटास्किंग Windows ऑपरेटिंग सिस्टम का। इसकी फर्दर डिटेल्स भी अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम का जो की जो वीडियोस हैं वहाँ पे जाके मल्टीटास्किंग पे हमने एक अलग से एक वीडियो बनाई हुई है और <clears throat> वहाँ पे इसकी डिटेल मौजूद है कि मल्टीटास्किंग किस तरह से करता है एक ऑपरेटिंग सिस्टम। अब बात करते हैं इसके दूसरे फीचर की जो कहलाता है multi processing. Windows operating system के अंदर ये फैसिलिटी मौजूद है, ये सलाहियत मौजूद है कि वो एक वक्त में दो या दो से ज़्यादा माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर की जब मैं यहाँ पे बात करूँगा इसका मतलब कि यहाँ पे बात किसकी हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की। नॉर्मली हमारे कंप्यूटर में एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, लेकिन जो एडवांस सिस्टम्स होते हैं वहाँ पे हमारे पास मल्टीपल माइक्रो प्रोसेसर यानी दो से ज़्यादा सीपीयूज होते हैं। अब इन, अब इन दोनों को मैनेज करने के लिए हमें ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत होती है। तो Windows ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर ये सलाहियत मौजूद है कि वो एक ही वक्त में मल्टीपल सीपीयूज जो हैं उनको मैनेज कर सकता है। ये दरअसल कहलाती है मल्टी प्रोसेसिंग।
और इसके अगर फर्दर और फीचर की बात की जाए तो ये मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी मल्टीपल यूज़र जो हैं वो सेम कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे हैं, मुख्तलिफ अकाउंट्स उनके बना आप बना सकते हैं अपने कंप्यूटर पे। इसके अलावा Windows ऑपरेटिंग सिस्टम में जो नेटवर्किंग की फैसिलिटी है, तो आप एक कंप्यूटर के रिसोर्सेज जो हैं वो एक ही वक्त में मल्टीपल यूज़र्स उस सिस्टम से कनेक्ट होके उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है क्लाइंट सर्वर नेटवर्क का। अब हमारा जो क्लाइंट सर्वर नेटवर्क है, अब हमारा जो सर्वर कंप्यूटर है, यहाँ पे हमने अपना जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इंस्टॉल किया हुआ है Windows का। तो इस ऑपरेटिंग सिस्टम से तमाम डिफरेंट क्लाइंट जो हैं वो कनेक्टेड हैं और एक ही वक्त में इसके रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये तमाम मैनेजमेंट जो हो रही है ये तमाम इस ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से हो रही है। और इसी तरह मल्टीपल यूज़र्स की बात की जाए तो हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमें मल्टीपल यूज़र्स कनेक्ट करने का ऑप्शन देता है। यहाँ से हम डिफरेंट अकाउंट्स मैनेज कर सकते हैं, डिफरेंट अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हैं, उन्हें एक अलग पासवर्ड असाइन किया जा सकता है इस ऑपरेटिंग सिस्टम के ज़रिए। तो इस वजह से कोई भी यूज़र, मुख्तलिफ यूज़र जो हैं वो एक ही कंप्यूटर का इस्तेमाल कर सकते हैं और उनकी जो सेटिंग्स होंगी अपने अकाउंट के हिसाब से वो अपने अकाउंट के मुताबिक उसे सेट कर सकते हैं। इसकी मज़ीद अगर उसकी बात की जाए तो इसके अंदर ऑप्शन आता है प्लग एंड प्ले का। प्लग एंड प्ले का मतलब क्या है कि कोई भी हार्डवेयर डिवाइस आपने अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट की है और वो हार्डवेयर डिवाइस जो है नॉर्मली इससे पहले जो ऑपरेटिंग सिस्टम हुआ करते थे, जैसे कि हमारे पास Windows एक्सपी से पहले Windows 98 एक ऑपरेटिंग सिस्टम हुआ करता था, वहाँ पे Windows का जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम था इसके अंदर ही प्लग एंड प्ले की फैसिलिटी मौजूद नहीं थी। जो भी हार्डवेयर डिवाइस आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, पहले आपको क्या करना पड़ता था, उसका ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ता था। ड्राइवर एक छोटा सा एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि उस हार्डवेयर को मैनेज कर रहा होता है। लेकिन हमारे पास जो एडवांस वर्जन आते गए Windows के, उनके अंदर ये कैपेबिलिटी ये है कि अगर आप अपने कंप्यूटर से माउस कनेक्ट करते हैं, कीबोर्ड कनेक्ट करते हैं, तो ऑटोमेटिकली उसके ड्राइवर जो है वो इंस्टॉल कर लेता है। या तो ड्राइवर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर बिल्ट इन मौजूद होते हैं, या फिर वो अगर इंटरनेट के साथ कनेक्टेड हो तो वो इंटरनेट के साथ ऑटोमेटिकली डाउनलोड कर लेता है। तो ये एक बहुत ही अहम फीचर है Windows का। और आखिर में एक फ़ीचर की बात करेंगे हैं, वो है नेटवर्किंग का ऑप्शन। हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है हमारे एक कंप्यूटर को पूरे नेटवर्क में कनेक्ट कर रहा होता है, तो उसके अंदर हमारी जो नेटवर्किंग है, इस नेटवर्किंग के अंदर चूँकि ये आ, हम नेटवर्किंग के चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि ये open system interconnection OSI model के ऊपर हमारे नेटवर्क्स जो हैं वो डिज़ाइन किए जाते हैं। अब ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन जो है, जिसको हम ओएसआई कहते हैं, ये वो एक ले, लेयर्ड आर्किटेक्चर है जिसके अंदर डिफरेंट लेयर्स होती हैं जिसमें मुख्तलिफ डिवाइसेस आपस में कनेक्ट होती हैं। तो ओएसआई की जो पहली दो लेयर्स हैं, यानी कि एप्लीकेशन लेयर और प्रेजेंटेशन लेयर, इन दो लेयर्स के ऊपर हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम वर्कआउट कर रहा होता है, जिसकी मदद से हमारा डाटा जो है वो हमारी जो भी मैसेज हम भेजना चाहते हैं एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक, वो इन दो लेयर से होता हुआ गुजरता है। तो ये जो दो लेयर्स हैं ये इनको मैनेज कर रहा होता है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम। तो Windows ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर नेटवर्किंग की फैसिलिटी मौजूद है और हमारी जो डिवाइसेस हैं वो ना सिर्फ वायर के थ्रू कनेक्ट हो सकती है हमारे नेटवर्क से, बल्कि वायरलेसली भी कनेक्ट हो सकती है हमारे इस Windows ऑपरेटिंग सिस्टम में। तो आज की इस वीडियो में हमने Windows ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि हमारी डेली लाइफ का एक बहुत ही लाजमी हिस्सा बन चुका है, उसके डिफरेंट फीचर्स आज हमने पढ़े हैं कि वो डिफरेंट फीचर्स कौन से हैं जो कि एक Windows ऑपरेटिंग सिस्टम में मौजूद होते हैं।